हेलो डियर, कैसे हो सभी? I hope सब ठीक होंगे। भी अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी को ज़बरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। भी आज की क्लास के अंदर राजस्थान फॉरेस्ट गार्ड यानी कि वन रक्षक पाल का जो पेपर हुआ था प्रथम पाली यानी कि फर्स्ट शिफ्ट के अंदर जो बारह नवंबर को आपका एग्जाम हुआ था उसका सॉल्यूशन करेंगे भी। चलिए फिर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए डायरेक्ट क्लास को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें ताकि आपको हर अपडेट आपको आसानी से मिल सके। भी क्वेश्चन नंबर वन डायरेक्ट हम आंसर करने की कोशिश करेंगे। आप अपने क्वेश्चन पेपर के अंदर अपने आंसर चेक कर सकते हो और लास्ट के अंदर कमेंट करके बता देना भी आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए थे। तो इस क्वेश्चन का right answer option number D zero value आ जाएगी। नेक्स्ट है अभी रेलगाड़ी से रिलेटेड साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, पंद्रह सेकंड के अंदर रेलवे प्लेटफॉर्म को पार करती है। पूछ क्या लिया, ट्रेन की लंबाई पूछ ली इसके अंदर, तो राइट आंसर हो जाता है हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी एक सौ बीस मीटर। यहाँ पर साइड के अंदर आपको इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर भी क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर एक डायग्राम दे दिया और इसके अंदर पूछ क्या लिया, एस पी आर ज्ञात कीजिए। अभी एस पी आर की वैल्यू पूछी थी, राइट आंसर हो जाता है अभी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी फोर्टी डिग्री इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर बी, ए ने बी को पाँच हज़ार रुपये एस आई और सी आई यानी कि साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी रेट पूछी यानी कि ब्याज की दर क्या होगी, तो दस परसेंट ब्याज की दर होगी। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है जब x की फोर माइनस का क्यूब यानी कि इसको डिवाइड और रिमाइंडर पूछ लिया यानी कि शेषफल क्या होगा। अभी क्वेश्चन नंबर फाइव तो राइट आंसर हो जाता है अभी माइनस का तीन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अभी माइनस की थ्री वैल्यू आ जाएगी रिमाइंडर इसका यानी कि शेषफल भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स बी, आठ छात्रों की औसत आयु ग्यारह दे दी, पंद्रह से सत्रह वर्ष की आयु के दो और विद्यार्थी हैं वो सम्मिलित यानी कि आ जाते हैं, फिर औसत पूछ लिया क्या होगा, राइट आंसर हो जाता है बी बारह वर्ष, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, वर्क एंड टाइम से रिलेटेड यानी कि कार्य समय से रिलेटेड आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आया था, इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा भी छः सही दो बटे तीन दिन भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट बी, दो संख्याओं का गुणनफल मल्टीप्लाई दे दी और इसके अंदर एच सी एफ दे दिया, पूछ लिया भी कितने जोड़े बन सकते हैं, तो इसके अंदर जो राइट आंसर निकल कर आएगा ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा भी तीन इसके अंदर जोड़े बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रैक्शन से यानी कि भिन्न से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिला है, पूछ लिया भी मूल भिन्न क्या होगी। Question number nine right answer हो जाता है ऑप्शन नंबर सी एक सही एक बटा तीन बी। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, इसके अंदर बताना है जो स्टार यहाँ पर दोनों साइड हैं और स्टार के स्थान पर पूछ ली भी कौन सी संख्या या कौन सी वैल्यू आएगी, तो स्टार के स्थान पर सिक्सटी थ्री राइट आंसर हो जाएगा अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इलेवन, इलेवन के अंदर दे दिया एक डायग्राम दे दिया, इसके अंदर सी डी इक्वल है ई एफ के और आगे क्या है भी पैरेलल यानी कि समांतर हैं ए बी के, एक्स की वैल्यू पूछ ली, एक्स की वैल्यू क्या होगी, तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बी एक सौ बीस डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के अंदर दे दिया यानी कि दो सौ बावन रुपये हैं, इसको ए बी सी के अंदर बांट दिए, ए का हिस्सा बी का हिस्से से इस प्रकार योग पूछ लिया तो डायरेक्ट हम आंसर की बात करेंगे। राइट आंसर आ जाएगा इसका सत्तावन रुपये भी, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चीनी की कीमत के अंदर भी 20% की कमी एक गृहिणी को इस प्रकार ये क्वेश्चन दे दिया और पूछ लिया भी चीनी की जो मूल्य है प्रति किलोग्राम के अंदर कीमत क्या होगी। Question number thirteen right answer हो जाएगा भी आठ रुपये प्रति किलोग्राम, आठ रुपये प्रति किलोग्राम भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question number fourteen, P Q R यानी कि एक त्रिभुज है पी क्यू आर जिसके अंदर यानी कि इस प्रकार दो त्रिभुज है, इसके अंदर ये माध्यिकाएं होगी, इसके अंदर वैल्यू दे दी और आर एस की लंबाई पूछ ली तो आर एस की लंबाई होगी पाँच सेंटीमीटर भी, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगर आपने पाँच ऑप्शन किया है तो आपका राइट आंसर बिल्कुल सही है भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन, एक व्यापारी अपने माल पर अस्सी परसेंट अधिक अंकन करता है यानी कि ज़्यादा वैल्यू अर्जित कर देता है, पूछ लिया व्यापारी का शुद्ध लाभ यानी कि नेट प्रॉफिट पूछ लिया ट्रेडर का क्या होगा, तो राइट आंसर हो जाएगा अभी पचास प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन, रेडार की फुल फॉर्म पूछ ली भी, रेडार का पूर्ण रूप पूछ लिया तो रेडार क्या होती है यानी कि इसकी फुल फॉर्म की हम बात करें तो radio detection and ranging ji, option number one बिल्कुल हमारे यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा अभी, radio detection and ranging. Next question है सेवनटीन, इसके अंदर दे दिया मिलान करना है, साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। गोल्डस्टीन, चैडविक, जे जे थॉम्सन और जॉन डाल्टन, ये सारे के सारे साइंटिस्ट हैं। तो इसके अंदर जब हम मिलान करेंगे तो यानी कि गोल्डस्टीन है, गोल्डस्टीन ने किसकी खोज की थी? प्रोटॉन की खोज की थी, गोल्डस्टीन ने प्रोटॉन की खोज की थी। जेम्स चैडविक की हम बात करें तो उन्नीस सौ नौ के अंदर भी, उन्नीस सौ नौ के अंदर न्यूट्रॉन की खोज की थी। अगर हम बात करें जे जे थॉम्सन की, जे जे थॉम्सन के द्वारा इलेक्ट्रॉन की खोज की गई थी। और जॉन डाल्टन की अगर बात करें तो परमाणु का सिद्धांत दिया था, यानी कि डाल्टन थ्योरी किसको कहती है? एटम से रिलेटेड है। अभी एटम थ्योरी है वो जॉन डाल्टन से संबंधित है। अगर थोड़ा सा डीपली आए तो प्रोटॉन के ऊपर जो चार्ज होता है अभी पॉजिटिव चार्ज होता है, यानी कि धनावेश होता है। अगर न्यूट्रॉन की बात करें तो ये न्यूट्रल होता है, यानी कि इस पर किसी प्रकार का कोई आवेश नहीं होता, यानी कि चार्ज नहीं होता। इलेक्ट्रॉन की अगर बात करें ये नेगेटिव होता है, यानी कि ऋणात्मक आवेश होता है। प्रोटॉन को अगर हम संबंधित करते हैं यानी कि किस प्रकार लिखेंगे, प्रोटॉन को हो गया पी, न्यूट्रॉन को लिखेंगे छोटा ई, वो छोटा सॉरी छोटा एन, और इलेक्ट्रॉन को लिखेंगे छोटा ई बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन बी, कौन सा जल शुष्क का सबसे बड़ा अच्छा उदाहरण है? भी कौन सा जल शुष्क का सबसे बड़ा अच्छा उदाहरण है? तो सिलिका जेल बोलते हैं। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी क्वेश्चन नंबर नाइनटीन के अंदर देखो, कथन दे दिए दो आपको। पहला कथन कहता है भी जब मिट्टी का तेल होता है और पिघला मोम जलने के समय वाष्पित होकर ज्वाला का निर्माण करते हैं। सेकंड कथन के अंदर बोल दिया पदार्थ जो जलने के समय वाष्पित होते हैं ज्वाला देते हैं। तो यानी कि दोनों कथन तो सत्य तो हैं, परंतु कथन दो है वो कथन एक का सही स्पष्टीकरण है। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल यहाँ पर राइट हो जाता है। अभी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखो, हल्दी है, हल्दी के किस भाग से हल्दी पाउडर तैयार होता है? अभी हल्दी होता है उसके किस भाग से हल्दी का पाउडर तैयार होता है? तो प्रकंद से तो होता ही होता है, तो सूखे प्रकंद से। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, कैल्शियम की वैल्यू दे दी, यानी कि कैल्शियम का एटॉमिक नंबर होता है वो ट्वेंटी पर होता है, यानी कि बीस पर होता है, और आर्गन कितने पर होता है? एटीन पर होता है, अठारह। दो हैं एटम भी, दो तत्व हैं, दोनों तत्वों की द्रव्यमान संख्या यानी कि चालीस है। और पूछ क्या लिया इन तत्वों को क्या बोलते हैं, तो इन तत्वों को क्या बोलते हैं हम? आइसोबार बोलते हैं। अगर हिंदी के अंदर बात करें तो समबारिक और समस्थानिक दो चीजें होती हैं भी, इसको बोलते हैं समबारिक यानी कि आइसोबार। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू, मिर्च के अंदर जो तीखापन होता है पूछ लिया किसकी उपस्थिति के कारण होता है। मिर्च के अंदर जो तीखापन होगा वो किसकी उपस्थिति के कारण होगा? कैप्साइन की भी। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर कैरोटीन की हम बात करें, कैरोटीन से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं, पूछ लिया जाता है भी गाजर के अंदर जो लाल रंग होता है वो किसके कारण होता है, यानी कि लाल ललिमा बोल सकते हैं, तो कैरोटीन के कारण भी। ऑप्शन नंबर टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री भी, पायरे लियोमीटर का प्रयोग खालिस्तान को मापने के लिए किया जाता है। भी पायरियलियोमीटर का प्रयोग की अगर हम बात करें तो राइट आंसर निकल कर आता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी सोलर विकिरण यानी कि सौर विकिरण के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर भी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर के अंदर क्या दे दिया, इसके अंदर बताना है भी निम्नलिखित में से कौन सा मानव शरीर के लिए एक अवशेषी, अवशेषी अंग कौन से होते हैं? अवशेषी अंग वो होते हैं यानी कि जो बाहर की साइड। अवशेषी अंग की अगर बात करें तो हमारा राइट आंसर अक्ल दाढ़ भी, ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव यानी कि पच्चीस नंबर क्वेश्चन, संचार के अंदर प्रयुक्त होने वाला जो फाइबर होता है यानी कि ऑप्टिकल केबल भी, ऑप्टिकल केबल का प्रिंसिपल पूछ लिया यानी कि किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो जो प्रकाश होता है उसका टोटल टी आई आर आपने सुना होगा, टी आई आर यानी कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन भी, यानी कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स, उच्च सीटेन संख्या निम्नलिखित में से बताना है भी जो निम्न ऑक्टेन संख्या होती है, कम ऑक्टेन संख्या और ज़्यादा सीटेन संख्या के लिए किस इंजन के लिए आदर्श यानी कि सही मानी जाती है, तो डीजल इंजन के लिए भी निम्न ऑक्टेन होगा वो डीजल इंजन के लिए, अगर यहीं पर उच्च ऑक्टेन होता तो पेट्रोल इंजन के लिए। तो right answer option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी स्विंग का सही मात्रक यानी कि इसके अंदर दे दिया हमें स्विंग का एसआई मात्रक बताना भी, स्विंग का एसआई मात्रक क्या होगा। अभी स्विंग की अगर बात करें किसके इक्वल होता है, ये होता है भी द्रव्यमान और इसके दोनों के द्रव्यमान और वेग के मल्टीप्लाई होता है। जब द्रव्यमान की हम बात करें तो द्रव्यमान किसके अंदर होता है, किलोग्राम के अंदर, वेग की बात करें तो मीटर पर सेकंड। जब इसको सॉल्यूशन करेंगे तो right answer option number one बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी किलोग्राम मीटर पर सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट बी, पेट्रोल के अंदर जो एथिलीन डाइब्रोमाइड मिलाने पर क्या होगा भी? पेट्रोल के अंदर एथिलीन डाइब्रोमाइड मिलाने पर राइट आंसर निकल कर आता है भी लेड ऑक्साइड के विलोपन के अंदर सहायता मिलती है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन बी, पायस के कुछ गुण होते हैं, यानी कि पायस होता है वो किसके ऊपर इफेक्ट करता है, यानी कि इसकी प्रॉपर्टी पूछ ली पायस की भी। तो राइट आंसर की अगर बात करें तो करेक्ट हो जाता है भी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल, यानी कि पायस होता है वो प्रकाश प्रकीर्णन तो करते हैं और इसलिए इनको क्या प्रभाव दर्शाता है भी टिंडल प्रभाव, टिंडल प्रभाव है वो प्रेजेंट करते हैं। Right answer option number A बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी, जब तनाव विकृति वर्ग के अंदर लोच सीमा वह बिंदु है, यानी कि इकोनॉमिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र से तनाव विकृति वक्र के अंदर लोच सीमा वह बिंदु है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जहां तक तनाव विकृति के समानुपाती होता है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन। अगस्त 2022 के अंदर राजस्थान उच्च न्यायालय का कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति किसे नियुक्त किया गया था? हाल ही के अंदर अगस्त 2022 के अंदर राजस्थान उच्च न्यायालय का कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति किसे नियुक्त किया गया था? राइट आंसर हो जाता है हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट भी, न्यायमूर्ति मनिंदर मोहन श्रीवास्तव जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू बी, राजस्थान सरकार के द्वारा वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना जो 2022 के अंदर संशोधन के तहत जो वरिष्ठ नागरिक हैं उनके द्वारा भी सहायक ले जाने के, यानी कि उनके साथ एक सहायक ले जा सकते हैं, के लिए पैंसठ के स्थान पर कितना बढ़ा दी गई? पैंसठ के स्थान पर भी सेवेंटी कर दिया गया। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री, जुलाई 2022 के अंदर राजस्थान सरकार के द्वारा किस देश की 11 कंपनियों के साथ ए एम यू पर साइन किए गए थे जिसके द्वारा भी तेरह सौ अड़तीस करोड़ रुपए का निवेश होगा? तो किस देश के साथ साइन किए गए थे? राइट आंसर हो जाएगा अभी जापान के साथ। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर बी, मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना भी, मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना जिसका भी शुभारंभ होगा पंद्रह नवंबर को भी, पंद्रह नवंबर को इसका शुभारंभ होगा राजस्थान के अंदर। पूछ लिया इसका संबंध किससे रिलेटेड है, तो राइट आंसर हो जाएगा भी कक्षा पहली से लेकर आठवीं तक के बच्चों को हफ्ते के अंदर दो बार दूध उपलब्ध करवाना। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव, जून 2022 के अंदर करंट अफेयर से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिले थे। जून 2022 के अंदर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किन जिलों के अंदर एक एक राजकीय विद्यालय का नामकरण स्वतंत्रता सेनानियों के नाम पर करने के प्रस्ताव अनुमोदन किया है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अभी ऑप्शन नंबर बी भी जोधपुर और डूंगरपुर। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स बी, मार्च 2022 के अंदर आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत आयोजित कार्यक्रमों को संस्कृति मंत्रालय के पोर्टल पर अपलोड करने के मामलों में राजस्थान का स्थान कौन सा है? अभी question number thirty six right answer हो जाएगा अभी चौथा स्थान है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, मई 2022 के अंदर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के द्वारा आर ई वी पी भी आर ई वी पी नीति है मंजूरी दे दी है। इसके अंदर फुल फॉर्म पूछ ली यानी कि ई का अर्थ पूछ लिया। अगर हम बात करें R E V P, R E V P की अगर फुल फॉर्म की बात करें तो राजस्थान इलेक्ट्रिकल व्हीकल पॉलिसी होता है। तो अगर इसके अंदर आर पूछता तो हम बता देते राजस्थान, इसने पूछा है अभी ई, ई का मतलब क्या हो गया अभी इलेक्ट्रिक या electrical, option number C correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट भी, हाल ही के अंदर राजस्थान के किस स्थान पर भी भारत सरकार की गोबर धन योजना के तहत एच पी सी एल ने गोबर से संपीड़ित बायोगैस परियोजना की शुरुआत की है? Question number thirty eight right answer हो जाएगा अभी सांचौर जालोर के अंदर, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty nine, R T I portal two point zero किस आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया? आरटीआई पोर्टल 2.0 किस आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा अभी राज्य सूचना आयोग, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखिए, राजस्थान सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री राजस्थान आर्थिक परिवर्तन सलाहकार परिषद का कार्यकाल कब तक के लिए बढ़ा दिया गया? अभी question number forty very very important, Rajasthan सरकार के मुख्यमंत्री राजस्थान आर्थिक परिवर्तन सलाहकार की अगर बात करें, अगर इसका गठन की हम बात करें तो सात मार्च 2020 को इसका गठन होता है। तो बढ़ाने की अगर बात करें दिसंबर 2023 तक भी, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर ये पूछ लेता इसके या फिर नेक्स्ट एग्जाम के अंदर पूछ ले आपसे वर्तमान उपाध्यक्ष पूछ ले तो वर्तमान उपाध्यक्ष हो जाएंगे भी अरविंद मायाराम जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन भी कथन दे दिए और यहाँ पर इसके आंसर बताने भी। Question number forty one right answer हो जाता है भी महाधिवक्ता को राज्य की विधानसभा की कार्रवाई के अंदर भाग लेने का अधिकार है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी केवल एक कथन सही है। अभी क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू निम्नलिखित के अंदर बताना है भी कौन राजस्थान के प्रथम विपक्ष के नेता थे। भी राजस्थान के प्रथम विपक्ष के नेता पूछ लिया तो राइट आंसर हो जाएगा भी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी कुंवर जसवंत सिंह हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री भी, इसके अंदर बताना है भी कौन सा ग्राम सभा का कार्य नहीं होता। ग्राम सभा का कार्य क्या नहीं होता तो एक ही नहीं होता। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा अभी जनगणना करना, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब एक जनसंख्या होती है और एक जनगणना होती है। अगर जनगणना की हम बात करें तो पूछ ली जाती है किस सूची के अंतर्गत आती है, तो जनगणना होती है वो केंद्रीय सूची के अंतर्गत आती है, यानी कि विषय पूछ लिया जाता है तो केंद्रीय सूची। अगर हम बात करें जनसंख्या, इसी से रिलेटेड है जनसंख्या, तो जनसंख्या हो जाएगी वो समवर्ती सूची का ही विषय है। भी क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, राजस्थान के मुख्यमंत्री जिनका जन्म अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के ऊपर हुआ था, question number forty four Vasundhara Raje, option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फाइव, राजस्थान के किस जिले के अंदर सबसे अधिक विधानसभा सीटें हैं? किस जिले के अंदर सबसे अधिक विधानसभा सीटें हैं? अगर टोटल विधानसभा सीटों की हम बात करें तो टोटल हो जाएंगी भी दो सौ। सबसे ज़्यादा की अगर बात करें तो जयपुर के अंदर, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 46 बी, उदयपुर राज्य का राजस्थान के अंदर विलय कब हुआ था? उदयपुर राज्य का राजस्थान के अंदर विलय कब हुआ था? राइट आंसर हो जाएगा अभी 18 अप्रैल 1948 को, 18 अप्रैल 1948 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है महाराणा प्रताप से रिलेटेड, चावड़ महाराणा प्रताप की कितने वर्षों तक राजधानी रही थी? तो राइट आंसर हो जाता है अभी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट भी, 15 वर्षों तक जो चावड़ थी महाराणा प्रताप की राजधानी रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है निमाड़ी उपबोली है, तो निमाड़ी उपबोली है वो मालवी की, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 49 बी, निम्नलिखित में से बताना है भी कौन सा अभिलेख महाराणा कुंभा के लेखन पर प्रकाश डालता है। अगर यहाँ तक आपने क्लास देखी है तो प्लीज़ एक बार क्लास को लाइक जरूर करें, आपका एक लाइक एक शेयर हर बार नेक्स्ट वीडियो के लिए बहुत सारा मोटिवेशन देता है। कौन सा अभिलेख महाराणा कुंभा के लेखन पर प्रकाश डालता है? Question number 49 right answer हो जाएगा अभी कृति स्तंभ, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी क्वेश्चन नंबर 50 निम्नलिखित में से बताना है अभी सत्य कथन है, कौन सा कथन होगा वो सही है? तो इसके अंदर जो लूनी नदी के किनारे स्थित स्थल बागोर से पशुपालन के अवशेष प्राप्त हुए हैं, गलत हो जाएगा। अभी आहड़ स्थल का संबंध नवपाषाण काल से, बिल्कुल रॉन्ग। कालीबंगा के अंदर जो दुर्ग और निचला नगर है दोनों प्राचीन युक्त है, बिल्कुल राइट भी, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है गलत युगम चुनना है भी, इसके अंदर दे दिया चौरासी खंभों की छतरी, जब चौरासी खंभों की छतरी है तो कहाँ पर हो जाएगी, गलत बताना है तो गलत हो जाएगा बिल्कुल। चौरासी खंभों की छतरी होगी कोटा के अंदर नहीं होगी, कहाँ पर हो जाएगी, ये बूंदी के अंदर हो जाएगी। अगला है ब्राह्मण देवता की छतरी, बिल्कुल राइट है। मामा भांजा की छतरी जयपुर के अंदर नहीं होगी, कहाँ पर हो जाएगी, जोधपुर के अंदर। तो इसके अंदर एक और तीन राइट हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है सुदर्शनगढ़ का किला पूछ लिया, किस दुर्ग का अन्य नाम है? भी सुदर्शनगढ़ का किला किस दुर्ग का अन्य नाम है? तो राइट आंसर हो जाएगा अभी नाहरगढ़ दुर्ग जयपुर, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी थ्री बी, भारतीय प्राचीन लिपि माला के प्रसिद्ध लेखक कौन है? भी भारतीय प्राचीन लिपि माला के प्रथम प्रसिद्ध लेखक कौन है? तो 53 का राइट आंसर हो जाएगा option number A Gauri Shankar Hirachand Ojha भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है चार चौमा का शिव मंदिर राजस्थान के किस जिले के अंदर स्थित है? भी चार चौमा का शिव मंदिर राजस्थान के किस जिले के अंदर स्थित है? 54 का राइट आंसर होगा अभी कोटा के अंदर, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 55 तराइन का युद्ध, हल्दी घाटी का युद्ध, दिवेर का युद्ध, गिरी सुमेल का युद्ध पूछ लिया, इनको सही क्रम के अंदर बताना है। तो तराइन का युद्ध कब होता है? ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे के अंदर दो युद्ध होते हैं जो तराइन के युद्ध होते हैं। तो ग्यारह सौ इक्यानवे के अंदर पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद गोरी, इसी के बाद ग्यारह सौ बानवे के अंदर फिर पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद गोरी के बीच होता है। ग्यारह सौ इक्यानवे के अंदर ये हो गया। हल्दी घाटी की अगर बात करें पंद्रह सौ छिहत्तर के अंदर होता है। अगर हम दिवेर का युद्ध की बात करें तो पंद्रह सौ बयासी के अंदर होता है। अगर हम बात करें गिरी सुमेल का युद्ध तो पंद्रह सौ चौवालीस के अंदर होता है। तो इस प्रकार जो आपका राइट आंसर निकल कर आएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, डूंगजी जवाहर जी किस जिले के अंदर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा अभी ऑप्शन नंबर सी सीकर जिले के अंदर स्थित है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीणा क्षत्रिय सभा की स्थापना कब की गई थी? मीणा क्षत्रिय सभा की स्थापना कब की गई थी? 1933 के अंदर। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 58, राव बीका ने किस वर्ष बीकानेर नगर की स्थापना की थी? राव बीका ने किस वर्ष बीकानेर नगर की स्थापना की थी? राइट आंसर हो जाएगा अभी 1488 के अंदर, 1488 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेणेश्वर का मेला कब भरता है? अभी बेणेश्वर का मेला कब भरता है? 59 क्वेश्चन राइट आंसर निकल कर आता है हमारा ऑप्शन नंबर डी माघ पूर्णिमा के दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारा शर्मा निम्नलिखित में से किस नृत्य की प्रसिद्ध कलाकार हैं? अभी तारा शर्मा की अगर बात करें कौन से नृत्य की प्रसिद्ध कलाकार हैं, तो 60 राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए बी भवाई नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 61 बी, विग्रहराज रचित रचना हर केली है भी एक प्रकार का नाटक है या फिर उपन्यास है या अभिलेख है या काव्य है। विग्रहराज रचित रचना कौन सी? हरकेली। तो राइट आंसर हो जाएगा भी एक प्रकार का नाटक है, ऑप्शन नंबर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 62 बी, लालनाथ जी निम्नलिखित में से किस संप्रदाय के संत थे? भी लालनाथ निम्नलिखित में से किस संप्रदाय के संत थे? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जसनाथी संप्रदाय भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 63, बिलाड़ा का संबंध किस लोक देवी से है? बिलाड़ा का संबंध किस लोक देवी से है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आई माता से संबंधित है भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 64, खुंगाली आभूषण शरीर के किस भाग के अंदर पहना जाता है? 64 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी गले के अंदर पहना जाता है। भी नेक्स्ट क्वेश्चन है 65, चित्रकार निसारदीन और साहिबदीन किस चित्रकला शैली से संबंध रखते हैं? चित्रकार निसारदीन और साहिबदीन किस चित्रकला से संबंधित हैं? तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अभी मेवाड़ से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 66, पन्ना मीना का कुंड कहाँ पर स्थित है? अभी पन्ना मीना का कुंड कहाँ पर स्थित हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जयपुर के अंदर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 67, राजस्थान के लिए निम्नलिखित में से कौन सी झील को रामसर वेटलैंड कन्वेक्शन के अंदर शामिल किया गया था? रामसर वेटलैंड कन्वेक्शन के अंदर किस झील को शामिल किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा अभी सांबर झील को। अगर हम बात करें रामसर वेटलैंड कन्वेक्शन की तो इसको 1990 के अंदर घोषित कर दिया गया था अभी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 68, निम्नलिखित में से बताना भी कौन सा पुरातात्विक स्थल और नदी यानी कि कौन सा जोड़ा नहीं संबंध होगा, तो इसके अंदर बलाथल है वो संबंधित नहीं होगा। अगर बलाथल की हम बात करें तो ये किस नदी के किनारे हो जाएगा, आपको कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 69 भी, किस लोक देवता का मंदिर लूनी नदी के किनारे स्थित है? भी लूनी नदी के किनारे किस देवता का मंदिर है? तो राइट आंसर हो जाएगा भी मल्लीनाथ जी का, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है भी, रागमाला किस शैली का प्रसिद्ध चित्र है? रागमाला किस शैली का प्रसिद्ध चित्र है? राइट आंसर हो जाएगा चावड़ शैली, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगी बाण के संपादक थे भी, आगी बाण के संपादक कौन थे? अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ना भूलें भी। आगी बाण के संपादक पूछ लिए कौन थे? राइट आंसर हो जाएगा अभी Ram Narayan Chaudhary, option number C बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची वन और सूची टू से इसके अंदर बता दिया यहाँ पर पर्यटन स्थल और यहाँ पर जिले, इसके अंदर बताना है भी कौन सा मिलान करना है। नॉर्मल सी बात है, जसवंत थड़ा की हम बात करें तो इसके अंदर हो जाता है भी हमारा जोधपुर के अंदर। अच्छा, अगले वाला कहाँ पर है? लालगढ़ महल। लालगढ़ महल की हम बात करें तो बीकानेर जिले के अंदर। नेक्स्ट है फूल सागर महल भी, फूल सागर महल कहाँ पर हो जाएगा? बूंदी के अंदर। जगदीश मंदिर कहाँ पर हो जाएगा? उदयपुर के अंदर। अपने राइट आंसर मिला सकते हो भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री भी, राजस्थान की एसडीजी रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है? राजस्थान की एसडीजी रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है? सेवेंटी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट भी, आर्थिक एवं सांख्यिकी निदेशालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फोर बी, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की अवधि पूछ ली। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की अवधि क्या होगी? तो पाँच वर्ष भी, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव, राजस्थान की जलवायु के बारे में निम्नलिखित कथनों के ऊपर विचार करना है। तो राजस्थान की जलवायु की अगर हम बात करें तो पूर्व से पश्चिम की ओर, दक्षिण से उत्तर की ओर वर्षा की मात्रा घटती जाती है, बिल्कुल राइट। रेत की अधिकता तो है, इसी के कारण दैनिक व वार्षिक तापमान में अधिकतर अंतर पाया जाता है, बिल्कुल राइट। ग्रीष्म ऋतु के अंदर जो तापमान है उनचास डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है, बिल्कुल राइट। तो सारे के सारे ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है भील जनजाति से, यानी कि भीलों के वस्त्रों के संदर्भ के अंदर बताना है अभी जो फेटा शब्द है वो किसको प्रदर्शित करता है। जो फेटा हो गया वो एक प्रकार के सिर का वस्त्र है, यानी कि इसको पगड़ी बोला जाता है। अभी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और सही उत्तर का चयन करना है। तो लूनी नदी दे दी और एक दे दिया अभी गिरवा और एक दे दी घग्गर नदी। लूनी नदी हो जाएगी बेसिन गोडवा प्रदेश के नाम से जाना जाता है, बिल्कुल राइट। गिरवा की अगर बात करें तो उदयपुर बेसिन की विशिष्ट आकृति है जो मेवाड़ प्रदेश के अंदर, ये भी राइट। अगर घग्गर का मैदान की बात करें चूरू जिले के अंदर स्थित नहीं है, घग्गर हो जाएगा भी हनुमानगढ़ जिले के अंदर, तो राइट आंसर हो जाएगा इसके अंदर ऑप्शन नंबर एक और दो बी इसके उत्तर हो जाएगा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी एट बी, सांसी जनजाति के लोग राजस्थान के किस जिले के अंदर मुख्यतः पाए जाते हैं? सांसी जनजाति है वो राजस्थान के किस जिले के अंदर सबसे अधिकतम यानी कि ज़्यादा मात्रा के अंदर? तो 78 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी भरतपुर जिले के अंदर भी। कौन सा युगम है वो सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युगम सही सुमेलित नहीं है? तो ए डब्ल्यू सीकर चूरू भी, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाता है अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा एटी बी, गोवंश की नस्ल पूछ ली और कौन सी नस्ल मल्लानी, कौन सी नस्ल मल्लानी कहलाएगी? तो थार पारकर को भी, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 81, आनंदपुर भूकिया और तिमारन माता प्रसिद्ध है भी। आनंदपुर भूकिया और तिमारन माता प्रसिद्ध है, तो राइट आंसर हो जाएगा option number C. Question number 82 देखो, कोटा बूंदी झालावाड़ के अंदर कौन सी मृदा पाई जाती है? कोटा बूंदी झालावाड़ के अंदर कौन सी मृदा यानी कि कौन सी मिट्टी पाई जाती है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मध्यम काली मृदा पाई जाती है अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 83, आजम हो गया और एक हो गया जाजम। आजम और जाजम प्रिंट राजस्थान के किस जिले का प्रसिद्ध हस्तलिप है अभी? क्वेश्चन नंबर 83 राइट आंसर हो जाएगा अभी चित्तौड़गढ़ का, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो 2011 की जनगणना हुई थी उसके अंदर बताना है भी 0 से लेकर 6 वर्ष की आयु के अंदर लिंगानुपात पूछ लिया, किसका कम था भी, किसका कम था? तो झुंझुनू का, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 85, राजस्थान के किस जिले की ब्लैक पोट्री फूलदानों, प्लेटों और मटरों के लिए ज़्यादा प्रसिद्ध है? तो 85 का राइट आंसर होगा भी Kota, option number C right हो जाएगा। राजस्थान सरकार के द्वारा हाल ही के अंदर भी तेंदुओं के संरक्षण के लिए पायलट प्रोजेक्ट शुरू किए हैं। इसके अंदर बताना है भी जो तेंदुआ पायलट प्रोजेक्ट के अंदर कौन सा शामिल ना होगा, तो ऑप्शन नंबर ए भी करेक्ट है, बी भी करेक्ट है, सी भी करेक्ट है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाता है यहाँ पर? मनसा माता संरक्षण रिजर्व केंद्र जो झुंझुनू के अंदर है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा अभी रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 87, यहाँ पर दे दिया आपको परियोजना भी, यानी कि सिद्धमुख परियोजना, नर्मदा परियोजना, जवाई परियोजना और जाखम परियोजना दे दी भी। कहाँ पर है स्थित है यानी कि किस जिले से संबंधित है। जैसे कि सिद्धमुख परियोजना की हम बात करें तो हनुमानगढ़ चूरू भी। अगर बात करें जवाई परियोजना जवाई परियोजना की तो जवाई परियोजना हो जाएगी भी पाली के अंदर, और जाखम परियोजना बच गई वो कहाँ पर हो जाएगी प्रतापगढ़ के अंदर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 88 भी, मार्च 2018 के अंदर जो स्थापित राजस्थान के पहले मेगा फूड पार्क के संबंध के अंदर कथनों पर विचार करने भी। क्वेश्चन का पेपर का लेवल था बहुत ही अच्छा था। क्वेश्चन नंबर 88 राइट आंसर निकल कर आता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा भी। इसे स्मार्ट मेगा पार्क फूड के नाम से भी जाना जाता है भी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 89 भी, पटेलिया, लालर और मोमल बिछियो हैं भी एक प्रकार के क्या हैं भी लोकगीत हैं या फिर आभूषण है या फिर लोक नाट्य हैं, तो एक प्रकार के राजस्थानी लोकगीत हैं, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कर्नल जेम्स टोंड ने किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा था भी? कर्नल जेम्स टोंड ने किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा था? राइट आंसर हो जाएगा अभी दिवेर को युद्ध को, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 91 बी, सम्राट अकबर के द्वारा किस संत को फतेहपुर सीकरी के लिए आमंत्रित यानी कि इनविटेशन दिया था? भी सम्राट अकबर ने किस संत को फतेहपुर सीकरी के अंदर आमंत्रित किया था? राइट आंसर हो जाएगा अभी दादू दयाल जी को, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 92, आमेर के जयसिंह एक को मिर्जा राजा की उपाधि किसके द्वारा दी थी? मिर्जा राजा की उपाधि आमेर के जयसिंह प्रथम को किसने दी थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी शाहजहां के द्वारा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है लसाड़िया का पठार कहाँ पर अवस्थित यानी कि स्थिति पूछ ली लसाड़िया के पठार की, तो राइट आंसर हो जाएगा अभी उदयपुर के अंदर, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जयपुर मेट्रो रेल की व्यावसायिक सेवाओं की शुरुआत पूछ ली किस वर्ष के दौरान हुई थी? जयपुर मेट्रो रेल की व्यावसायिक सेवाओं की शुरुआत, राइट आंसर की अगर बात करें 2015 के अंदर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है महान सीमा राजस्थान के किस भाग के अंदर भी? महान सीमा भ्रंश राजस्थान के किस भाग के अंदर मिलता है? 95 का राइट आंसर हो जाएगा अभी दक्षिणी पूर्वी भाग के अंदर। कौन सा वित्तीय संस्थान राजस्थान के हस्तशिल्प के विकास के लिए उत्तरदायी है? कौन सा वित्तीय संस्थान राजस्थान के हस्तशिल्प विकास के लिए उत्तरदायी हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा अभी राजसिको, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 97, वह स्थान बताना है जिसे प्राचीन भारत का टाटा नगर भी कहा जाता है। अभी प्राचीन भारत का टाटा नगर किसको कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98 बी, राजस्थान के निम्नलिखित में से बताना है अभी जिलों को पूर्व से पश्चिम की ओर लेके जाना, पूर्व से पश्चिम की ओर लेके जाएंगे तो सबसे पहले आ जाएगा अभी धौलपुर, उसके बाद आ जाएगा अजमेर, उसके बाद आएगा पाली, इसके बाद Jaisalmer. Right answer option number C correct हो जाएगा अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंजाब शाह का उर्स कहाँ मनाया जाता है? अभी पंजाब शाह का उर्स कहाँ पर मनाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अजमेर के अंदर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 100, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, राजस्थान के लिए कहावत अकाल से संबंधित तीजो कुरियो आठवां काल, इसके अंदर बताना है भी कुरियो का क्या अर्थ है? तो एक प्रकार का क्या हो जाएगा भी अर्ध अकाल को संबोधित करता है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। आज की क्लास के अंदर आपको 100% एक्यूरेसी के साथ जो आपका राजस्थान फॉरेस्ट गार्ड का पेपर यानी कि वन रक्षक पाल का पेपर था उसका सॉल्यूशन करवाया। कमेंट बॉक्स के अंदर अपनी एक प्रतिक्रिया जरूर दें, आपको क्लास कैसी लगी, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। आपका एक लाइक एक शेयर हर बार नेक्स्ट वीडियो के लिए बहुत सारा मोटिवेशन देता है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ भी।